हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, क्या करा है मैंने इस वीडियो में कि आपके लिए जो मॉक टेस्ट पहला है EMRS hostel warden का, मैंने पूरा का पूरा सॉल्व कर दिया है। पूरा का पूरा मतलब सॉल्व करूंगा आपके सामने, यहाँ पे सॉल्व करूंगा, आपके सामने सॉल्व करूंगा। एक डेढ़ घंटे का वीडियो होने वाला है जिसमें आपको क्या करना है मैं आपको पहले ये बताता हूँ, जो कि आपके काम की चीज़ है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान देना कि आपने स्टार्टिंग से क्या करना है। पहली बात तो आपने एक अपना पेन और यहाँ पे एक पर्टिकुलरली एक पेज ले लेना है, ओके, कॉपी भी है तो कोई बात नहीं। उसमें ना वन से लेकर ऐसे कॉलम बना लेना, जैसे कि मान लो आ, वो होता है आंसर की, जैसे मान लीजिए आपने ऐसे करके ये कॉलम ऐसे बना दिए, तो क्या करना है यहाँ पे आपने गिनती लिख लेनी है। मान लो ये दस का आपने कॉलम बनाया, ठीक है, मान लो दस का कॉलम बनाया, तो यहाँ पे इसके बाद इसका आंसर, इसके बाद यहाँ पे आंसर, फिर यहाँ पे लिखना है ग्यारह बारह तेरह ऐसे करके बीस तक, फिर यहाँ पे छोड़ देना इसका आंसर, फिर ऐसे करते करते आपने एक सौ बीस का कॉलम, एक सौ बीस तक का कॉलम बनाना है, उसके बगल में उसका आंसर लिखने के लिए आपने जगह छोड़नी है, ठीक है। कॉलम वाइज बनाना है आपने ताकि आप आंसर लिखो और लास्ट में कैलकुलेट कर पाओ कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। और कैलकुलेट जब हो जाएगा आपका, तब मुझे कमेंट में लिख के बताना है कि सर मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा कि कितना आपको और स्कोर करना चाहिए या फिर आपका स्कोर कैसा है। इंग्लिश में है ऐसा कुछ नहीं है, आपको पूरा हिंदी में ही बताऊंगा मैं, ऐसे यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगी, ओके। अब चलो हम लोग चलते हैं, पूरा का पूरा सॉल्व करूंगा मैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम यहाँ पे कुछ एक पर्टिकुलर सेक्शन को, सारे के सारे जीए भी आएगा यहाँ पे आपका, पॉस्को भी आएगा यहाँ पे आपका, एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट भी, एप्टीट्यूड भी आएगा आपका, यहाँ पे रीजनिंग भी आएगा, ओके, यहाँ पे आपका लैंग्वेज भी आएगा। तो यहाँ पे आप इस चीज को ध्यान सकते हो, पूरा पेपर है। देखो, the aim of national education policy two thousand twenty two twenty is to increase the gross enrollment ratio in higher education by दो हज़ार पैंतीस टू। तो हायर एजुकेशन क्या होती है हमारी? हायर एजुकेशन होती है पर्टिकुलरली कि जैसे कि ट्वेल्थ हो गया और यहाँ पे आपके इलेवन ट्वेल्थ जैसे हमारी क्या होती है बड़ी क्लासेस होती है, और उससे भी हायर जैसे कि आप ग्रेजुएशन करना है तो उसमें कितना प्रतिशत बढ़ाने के लिए बोला है, ये आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका पचास प्रतिशत तक हमने दो हज़ार पैंतीस तक इसको बढ़ाना है, जो कि ये कहा गया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, ओके। अगला क्वेश्चन देखो, ये आपका आया कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस lays particular emphasis on, तो इनका जो विचार है ये किस पर एक तरीके से प्रभावित है, किस पर ये लोग एम्फेसिस कर रहे हैं यहाँ पर। तो provision to give free education नहीं है, development of world wide world class infrastructure बिल्कुल नहीं है, provision to give hundred percent employment नहीं, ये आपका development of creative potential of each child, यानी कि जो बच्चा है उसके अंदर जो भी एक ऐसी क्रिएटिविटी है उसको बाहर निकालना और उसको काम में लगाना, यानी कि बच्चे को पता चल सके कि हाँ मेरे अंदर यार ये कैपेबिलिटी है जो मुझे पता नहीं थी, ओके, ये देखना है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखो, अकॉर्डिंग टू the, okay यहाँ पे मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ।
ओके, अब ये देखो यहाँ पे according to the national education policy NEP 2020 के हिसाब से priority should be given to dash for education of children up to the primary level. तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि प्राइमरी लेवल क्या होता है हमारा, फिफ्थ तक। प्राइमरी लेवल तक के लिए बच्चे को हम लोग किस चीज़ पे प्रेफरेंस देंगे, उसकी भाषा क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे कितना है, यहाँ पे जो उसकी भाषा है वो कितनी होनी चाहिए, मतलब कौन सी हमको देंगे, ये देंगे हम मदर, जो उसकी मातृभाषा है उस पर हम लोगों ने ज़्यादा फोकस करना है। ओके, अब यहाँ पे देखो, अब आपने अपने अपने आंसर लिखने हैं। मेरा वीडियो जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ उसको पॉज कर दो, उसके बाद अपना आंसर लिखो, फिर उसके बाद लास्ट में चेक करना कि आपके मार्क्स कितने आए। The new education policy is based on pillar, how many pillar does NEP 2022 2020 है। पिलर का मतलब होता है स्तंभ, जैसे कि भारतीय संविधान कितने स्तंभ पर है, ठीक है, चार स्तंभ पर है। उसी प्रकार से आप देखोगे यहाँ पर जो एनईपी है वो कितने स्तंभ पर आधारित है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना ये इंपॉर्टेंट है। ये है पांच स्तंभों पर आधारित है, ठीक है, तो ये पांच डी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, national education policy 2020 states that learning should be. तो यहाँ पे ये क्या बोलते हैं, लर्निंग यानी कि जो आप अर्जित करने जा रहे हैं, जो आप पढ़ने जा रहे हैं वो क्या होनी चाहिए, टेक्स्ट बुक सेंटर यानी कि किताबों पर आधारित, कंटेंट जो भी उसमें दिया गया है उस पर आधारित होगा, एक्सपेरी एक्सपीरियंशियल, ठीक है, या फिर बिहेवियरिस्टिक। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए सही आंसर, तो ये होगा आपका एक्सपीरियंशियल, यानी कि उस बच्चे को पता होना चाहिए, उस बच्चे ने उसको एक्सपीरियंस किया है कि हाँ मैंने ये पढ़ा है, उसको उसका ज्ञान है, एक्सपीरियंस लिया है, उसका अनुभव लिया है, ठीक है, अनुभविक होना चाहिए, ना कि कंटेंट या फिर text book big. Performance grading index for district, ये एक परफॉर्मेंस होता है एक हर डिस्ट्रिक्ट का। ये एक ग्राउंड ब्रेकिंग रिपोर्ट है जो इवेल्युएट करती है effectiveness of dash in different district across the country. तो ये किस चीज़ को मेंटेन करती है, किस चीज़ को बनाती है, किस चीज़ को बताती है, तो ये हमारे भारत के एजुकेशन सिस्टम को यहाँ पर बताती है कि किस प्रकार से हर डिस्ट्रिक्ट में एजुकेशन जो है हमारा आगे चल रहा है, और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसको निकालता है। अगला है कि the ministry of education recently, इन्होंने अभी जुलाई की बात है, ये ऑर्गेनाइज करा है, वर्कशॉप करी एक ऑर्गेनाइज, जहां पे इन्होंने ऑब्जेक्टिव किया कि unifying school examination board across different state and union territories. इन, इनका यहाँ पर मेन मुद्दा ये था कि जो भी जितने भी डिफरेंट बोर्ड, जैसे उत्तराखंड बोर्ड, यूपी बोर्ड, जितने भी बोर्ड है उन सबको हमने यूनिफाई करना है, उन सबको हमने मिलाना है और ऐसे बोर्ड की स्थापना करनी है जो कि बच्चों के लिए क्या हो, एक तरीके से प्रभावी हो। तो ये जो मीटिंग है ये कहाँ पे हुई थी, तो ये मीटिंग कहाँ पे हुई थी, ये हुई थी मीटिंग न्यू दिल्ली में हुई थी, ये जुलाई की बात है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है which of the following is a unique interactive program that bring together student, parent and teachers from across the India and overseas to discuss anxieties related to the exam and life after school. तो यहाँ पे ये क्या बोल रहे हैं कि भाई ऐसा आपने एक प्रोग्राम जो कि लॉन्च किया गया था हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा 2018 में, ताकि जो बच्चे हैं, टीचर्स हैं, उनका पता चल सके कि कितनी एंजाइटी होती है पेपर के दौरान, बच्चे कितना ट्रेंस्ड रहते हैं, बच्चे कितना टेंशन में रहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे बताएगा। ओके, इन सब चीज़ों पे बात करी जाएगी। तो ये बात किस पे होती है? ये बात होती है किस पे? परीक्षा पे चर्चा पे। ओके, 2018 में करा गया था, तो पेपर से पहले हर बार ये होता भी है। ओके, तो प्रधानमंत्री जी यहाँ पे बच्चों से बात करते हैं, केवीएस के बच्चे काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे आपको इसमें, ठीक है। Lezim is the dance form of which state? तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है भाई जो लेजिम है ये किसका है? तो ये है आपका महाराष्ट्र का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, दस ही क्वेश्चन आने हैं वैसे भी इसमें। National Education Day is observed every year in India on November 11 to commemorate the birth anniversary of dash the first education minister of independent India. तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस है वो हर साल नवंबर 11 को मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन जो बर्थ एनिवर्सरी है, यानी कि इनका जन्म हुआ था हमारे भारत के पहले शिक्षा मंत्री जिनका नाम था मौलाना अबुल कलाम आजाद जी, तो इनके जन्म दिवस पर, ओके, इनकी जयंती पर हम लोग इसको मनाते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप टिक भी कर लेना। अब हम रीजनिंग के क्वेश्चन देखेंगे जो कि 30 क्वेश्चन आने वाले हैं रीजनिंग के। अब यहाँ पे सिलॉक्स के क्वेश्चन, ओके, मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आप सभी को ये दिख पाए। ओके, देखो अब ये क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, अगर आपको अच्छे से ऐसे देखिएगा, स्टेटमेंट है कि भाई ऑल कार्ड्स आर बॉक्सेस, ये कार्ड हो गए, ठीक है, ऑल कार्ड्स आर बॉक्सेस, तो ये बॉक्सेस हो गया। ऑल बॉक्सेस आर टॉर्चेस, तो ऑल बॉक्स क्या हो गया यहाँ पे, टॉर्चेस हो गया। ऑल टॉर्चेस आर, यहाँ पे क्या आ गया, शूज हो गए। ओके, अब all shoes are torches, all shoes are नहीं, बिल्कुल नहीं, पहला वाला गलत है। All torches are boxes, all torches नहीं, ऑल बॉक्सेस आर टॉर्चेस होगा, ये भी गलत है। All boxes are card, all boxes नहीं, ऑल कार्ड्स आर बॉक्सेस होगा। और all cards are shoes, all cards are shoes, बिल्कुल सारे के सारे कार्ड शूज के अंदर में आ रहे हैं। तो ओनली कौन सा फॉलो करेगा, ये वाला फॉलो करेगा। तो हमारे ग्यारहवें का आंसर क्या हो जाएगा, ए हमारे ग्यारहवें का आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, select the option related to the third third word in the same way as the second word. देखो लाइब्रेरी में क्या रखी जाती है, बुक्स रखी जाती है ना, ठीक है, लाइब्रेरी में क्या रखते हैं हम, बुक्स रखते हैं। ओके, और यहाँ पे म्यूजियम में क्या होती है, ठीक है, म्यूजियम में आपको क्या देखने को मिलेगा, ठीक है, म्यूजियम में आपको क्या देखने को मिलेगा, ये क्वेश्चन बहुत आपने रिलेट करना है, ठीक है, ये आपने रिलेट करना है। तो ये आपका किससे है, आर्टिफैक्ट्स। आर्टिफैक्ट्स क्या होते हैं, पुरानी चीजें जो कि लोग देखना चाहते हैं, उसको हम म्यूजियम में रखते हैं। ओके, ये हो गया यहाँ पे आपका आर्टिफैक्ट। यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, ये जो आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, which letter cluster will replace the question mark on the following series. तो यहाँ पे अब आपने बताना है कि भाई यहाँ पे क्या आएगा। बहुत सिंपल है, H I J K L plus चार, L M N O P plus चार, Q R S T plus चार, T U V W X, तो अगला आएगा एक्स। अब आप देख रहे हो यहाँ पे Y Z A B C D, फिर डी आएगा, E F G H I, पांच का अंतर आना है एक्स और डी, तो एक्स और डी यहाँ पर है, पहले देख लो, बाकी करने की जरूरत ही नहीं है। ये आपका ए हो गया। ठीक है, मतलब मैं आपको पहले ही क्या करवा दे रहा हूँ, पहले ही सॉल्व करवा दे रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा इसमें टाइम ना लगे। अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि इन जो यहाँ पे डब्बे हैं इनको देख के बताओ कि यहाँ पर ट्यूबलाइट, मोबाइल और गैजेट में क्या संबंध है। ट्यूबलाइट एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है, मोबाइल एक गैजेट है। तो मोबाइल और गैजेट, तो देखो ये हो गया मोबाइल और ये इसके अंतर्गत आ गया, आ गया आपका, ये हो गया गैजेट, ये हो गया यहाँ पे आपका मोबाइल। मोबाइल में आपका यूएसबी आ गया, पेन ड्राइव आ गया, जो भी जो भी आपकी गैजेट होता है सामान। अब ये हो गया आपका इलेक्ट्रॉनिक उत्पाद, इसके अंदर आ जाएगा ट्यूबलाइट। तो ये अलग है पूरा का पूरा गैजेट से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा यहाँ पे आपका चार। तो चौदह का आप क्या करेंगे, उत्तर डी करेंगे। D is the right answer, D is the right answer. Okay, तो ये यहाँ पे आप डी इसको टिक कर लेना फोर्टीन वाले को। चलो फिफ्टीन वाला करते हैं अब हम लोग, इजी है ये, इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम है नहीं। सिक्स इंटू फोर फिफ्टी टू है, सेवन इंटू थ्री फिफ्टी एट है, ग्यारह इंटू थ्री क्या होगा, सिक्स इंटू सिक्स इसका स्क्वायर करो छत्तीस और चार का सोलह तो बावन, ठीक है। सात का स्क्वायर करो थ्री थ्री नाइन अठारह पाँच फिफ्टी एट, ठीक है। तो ग्यारह का वन ट्वेंटी वन नौ, तो कितना आ गया एक सौ तीस। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह का आपका आंसर क्या हो जाएगा सी, ठीक है। चलो अगला ये देखो, ये वाला थोड़ा करने में आपको समय लग सकता है, लेकिन इसको कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। देखो एक कोड लैंग्वेज में ई के डब्ल्यू एस डी इसका मतलब क्या होता है, pledge amount special. W S D N S D X C B का मतलब होता है pledge great have. B H G I K E K G F means क्या होता है, prayer amount infinite. Which word in the that language means special. Special कहां पर है, पहली बात तो देख लो स्पेशल यहां पर है। तो याद रखना कि ये वाला और दूसरे वाले में क्या क्या आ रहा है, प्लेज आ रहा है, इसमें और इसमें आपका प्लेज आ रहा है, और क्या अमाउंट स्पेशल नहीं, तो यानी कि इसमें और इसमें आपका एक वर्ड सेम होगा इन दोनों में, ठीक है। तो ये कौन सा डब्ल्यू एस डी है उसमें, हाँ डब्ल्यू एस डी है, तो डब्ल्यू एस डी को हटा दो। डब्ल्यू एस डी का मतलब क्या हो गया, प्लेज हो गया, ठीक है, ये हो गया आपका यहाँ पे प्लेज। अब यहाँ पे देखो कि पहले वाले में और इस वाले में, ये वाले में और इस वाले में क्या है सेम, अमाउंट इनफाइनाइट, तो अमाउंट है जो कि दोनों में सेम है, यानी कि इसमें और इसमें एक और वर्ड सेम आ जाएगा, ठीक है, इसमें और इसमें एक और वर्ड सेम आ जाएगा। कौन सा वर्ड सेम आएगा, ठीक है, देखो कौन कौन सा आ रहा है, Q A X I I K E, I K E आपका आई के ई यहाँ से आ रहा है, तो ये वाला भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा। आई के ई से क्या हो जाएगा आपका अमाउंट। हमको क्या चाहिए, स्पेशल चाहिए था, ठीक है, प्लेज हो गया, अमाउंट हो गया, तो क्यू ए एक्स आपका बचाना सिर्फ, ये दोनों तो हट गए ना, तो इसका मतलब क्या होगा, स्पेशल होगा, तो ये आपका यहाँ पे क्यू ए एक्स हो गया। ओके, चलो अगला देखो, ये भी सिंपल है आपका, ये है आपका रचना वेंट ट्वेल्व किलोमीटर तो वेस्ट, ये हो गया वेस्ट, देखो ये हो गया east, east west north south, तो ये वेस्ट की तरफ गई कितना, बारह किलोमीटर। अब जैसे ये ऐसे जा रही है, अब ये लेफ्ट, इसका हाथ यहाँ पे लेफ्ट है, ठीक है, तो ये कितना हो गया सोलह। अब ये आगे ऐसे खड़ी हो गई, यहाँ पे ये ऐसे खड़ी है, तो इसके लिए ईस्ट क्या होगा, यही होगा, तो ये ईस्ट गई बाईस। ओके, देन ये टर्न करी, अभी ये ऐसे में है तो ये टर्न करी लेफ्ट में अपने, तो उसका लेफ्ट ये है सोलह, ठीक है, तो ये भी सोलह है, ये भी सोलह है, लेकिन ये बाईस हो गया। तो यहाँ पर अब इसने पूछा है कि भाई how far she was from my, ये इसका हाउस था यहाँ पे, यहाँ से ये कितना दूर है, तो ये बारह और टोटल ये बाईस है, तो कितना हो जाएगा दस किलोमीटर ये दूर है, ये दस किलोमीटर यहाँ से दूर है, ए वाला आपका उत्तर हो जाएगा। चलो अगला देखो अठारहवा। अब यहाँ पे बोल रहा है प्लस का मतलब मल्टीप्लाई है, तो पहले कर देते हैं हम लोग थर्टी एट। अब यहाँ पे इंटू का मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, माइनस है, thirty eight minus twenty three bracket में कर दो, और माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब प्लस है, फोर डिवाइडेड का मतलब क्या है, डिवाइड का मतलब क्या है इसमें, डिवाइड का मतलब दे रखा है, डिवाइड मीन्स मल्टीप्लाई, तो फोर इंटू थ्री ये हो गया आपका, ठीक है। प्लस का मतलब क्या है, प्लस का मतलब है डिवाइड, डिवाइडेड बाय सिक्स, माइनस का मतलब क्या है प्लस थ्री, फिर यहाँ पे ये डिवाइड का मतलब क्या है इंटू यहाँ पे टू। अब इसको फॉलो कर लो, इसको कितना आ रहा है ट्वेंटी थ्री थर्टी थ्री, तो ये पंद्रह आ जाएगा, प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है, तो ये पंद्रह plus twelve divided by six plus three कितना हो गया नाइन इंटू टू एटीन, ठीक है, फिफ्टीन और ट्वेल्व कितना हो जाएगा थर्टी सेवन, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन अपॉन एटीन। तो यहाँ पे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री नाइन थ्री टू जा सिक्स, वन पॉइंट फाइव तो नहीं आ रहा है इसमें, कहीं गलती हो रही है इसका मतलब सिक्स नाइन टू जा एटीन, ठीक है, फिफ्टीन। तो यहाँ पे अगर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप देखोगे, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे इसका, ठीक है, अब मैं इसको दोबारा से कर लेता हूँ। ओके, दोबारा सॉल्व करते हैं, कहीं पे यहाँ पे लिखने में मिस्टेक हुई है। थर्टी एट, पहले आप दोबारा डाल लेते हैं, मल्टीप्लाई का मतलब माइनस हो गया, मल्टीप्लाई का मतलब माइनस, यहाँ पे हमने प्लस करा था, हाँ पहली बार वाले हमने यहाँ पे प्लस कर दिया था, ठीक है, तो यहीं पे वो क्वेश्चन खत्म हो गया, फिर तो यहीं पे क्वेश्चन खत्म हो गया। फिर तो यहाँ पे हमने जब प्लस करा था इसको, आ, पहले ही हमने इसको क्या कर दिया था, प्लस मतलब वो कर दिया था, ठीक है, तो माइनस की जगह क्या आएगा, माइनस मीन्स प्लस, ओके। अब फोर का मतलब यहाँ पे डिवाइड का मतलब कितना हो गया, डिवाइड मीन्स इनटू, ठीक है, plus means divided six minus three, ठीक है, तो माइनस का मतलब plus, six plus three, divide का मतलब क्या है, डिवाइड मीन्स मल्टीप्लाई टू, तो थर्टी एट माइनस ट्वेंटी थ्री, अच्छा ये दोबारा से वैसे ही हो रहा है, ट्वेल्व प्लस पंद्रह, तो ये इसमें आई थिंक थोड़ी बहुत गलती हो सकती है यहाँ पे, क्योंकि ये अगर यहाँ पे uh, अगर ट्वेंटी सेवन भी आ गया तो ट्वेंटी सेवन बाई अठारह तो फिर भी नहीं हो पा रहा है। ओके, तो ये आपका ऐसे कर लेते हैं एक बार, fifteen plus twelve upon eighteen करके भी नहीं होगा, ठीक है। इसको हम लोग थोड़ा क्या करते हैं, आ, मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ कि कैसे होगा बोल के, ठीक है, आप लोग इसको कर सकते हो तो कर सकते हो, क्योंकि हमारा टाइम जाएगा इसमें, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसा होता है ना कि कभी कभार मिस्टेक से थोड़ा बहुत हो जाता है, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं होना कोई बड़ी बात नहीं है, आपसे भी तो नहीं होगा या ऐसे कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, नहीं हो रहा है। By interchanging the given two sign which of the following equation will be correct, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि अगर मैं इन दोनों साइन को इंटरचेंज करूंगा, यानी कि डिवाइड की जगह प्लस और प्लस की जगह डिवाइड करूंगा, तो यहाँ पे आपने बताना है कि कौन सी इक्वेशन सही होगी। देखो पहले इक्वेशन क्या है, इलेवन, डिवाइड की जगह प्लस, प्लस की जगह डिवाइड, तो प्लस की जगह यहाँ पे क्या हो जाएगा डिवाइड, और यहाँ पे इंटू सिक्सटीन, डिवाइड की जगह plus four minus seven into twenty. पहले जी तो आपने बोर्ड मार्क के हिसाब से डिवाइड होगा तो डिवाइड तो हो ही नहीं पाएगा, तो पहले तो गलत हो गया। फिर आप देखो एटीन, ये two into six plus three minus seven is equals to fifty, तो टू नाइन जा एटीन, नाइन सिक्स जा सेवेंटी टू प्लस कितना हो गया टू नाइन जा एटीन, ठीक है, नाइन जा एटीन, ठीक है, nine into six plus three minus seven is equals to fifty. Three minus seven कितना हो गया, अगर हम करते हैं पहले तो थ्री माइनस सेवन तो सिक्स माइनस कितना हो जाएगा फोर, ठीक है। तो यहाँ पे पर्टिकुलरली कितना मिलेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है ये देखना, यहाँ पे आपका सेवेंटी टू सेवेंटी टू फिर सेवेंटी फाइव माइनस सेवन, ठीक है, ये भी फिफ्टी में से नहीं हो रहा है। आ, अब यहाँ पे करो eight divided by four into five plus two minus six is equals to seven, okay. तो टू टेन हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, माइनस सिक्स, तो यहाँ पे सेवन, ठीक है, ये वाला ठीक है, ये वाला यहाँ पे गलत हो जाएगा। चलो अब अगला देखो, ये सिलॉक्स का आ गया दोबारा से, ये थोड़ा वैसा क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे अगर आप लोग को दिख रहा होगा तो आप देख सकते हो इजीली, नहीं तो थोड़े पिक्सल बढ़ा लेना आपने उसके ना, अगर ये थोड़ा अगर आपको ढंग से नहीं चल रहा होगा। Some doctors are painters, some doctors are painters, ठीक है, some doctors are labours, some doctors are labours, all the labours are athlete, तो all the labours are athletes, ठीक है। अब कंक्लूजन आया, some labours are painter, some labours are painter नहीं, some athletes are doctor, some athletes are doctor, ठीक है, सम एथलीट्स बोल रहा है ना यहाँ पे, तो सम एथलीट्स आर डॉक्टर हाँ है, कुछ एथलीट्स तो है ना डॉक्टर, बिल्कुल है। All the doctors are athlete नहीं, ये भी गलत है। Some athletes are painter, some athletes are painter नहीं, ये हो भी सकता है नहीं भी, इसलिए हम लोग इसको नहीं मान के चलेंगे। तो ओनली कौन सा फॉलो कर रहा है यहाँ पे, ये आपका डी फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये आया आपका, पहले तो ना आप इसको ये बना लेना कि ये कैसे होना है। देखो ये है आपका G H I J K L M N are playing a game standing in a circle facing outward. तो ये आपका सर्कल है, मैं इसको ना ऐसे, ये आठ जने हैं तो मैं इसको ऐसे बना लूंगा, okay. I is neither the neighbour of G nor of M. I जो है वो आई जो है वो ना ही नेबर है जी का और ना ही यहाँ पे एम का वो नेबर है। तो आई को हम लोग कहाँ रखेंगे, ठीक है, तो आई को हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है। आई आपका ये हो गया यहाँ पे, ना ही ये आपका क्या बोल रहा है, ना ही ये आपका नेबर है जी का, ना ही एम का। तो यहाँ पे जी और एम मैं ऐसी जगह में रखूंगा जहां पर ये ना पहुंच पाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐसे यहाँ पे रख लिया, आप देख सकते हो इसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप भी रख सकते हो। फिर आपका आएगा J is J is the neighbour of G, ठीक है, J is the neighbour of G, ठीक है, जे, जे यहाँ पे आ गया अब क्योंकि जी का नेबर है। K is the neighbour of N, K है नेबर का N, and the third to the right of L, third to the right of L, H is the neighbour of L, H is the neighbour of L, तो यहाँ पे भी अलग, and four to the left of J, four to the left. अब ये बाहर को बैठा है इस तरफ, तो इसका लेफ्ट क्या होगा, इसका लेफ्ट ये होगा वन टू थ्री फोर्थ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, L and four to the left of J, ठीक है। H is neighbour of L, H is neighbour of L, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कितना बोला आपने, तो और ये क्या हो गया, H is the neighbour of L and fourth, तो ये एच है, ठीक है, एच इज द नेबर, ये फोर्थ था ना। अब आप कहाँ बैठा होगे, K is the neighbour of N, K कहाँ है, K is the neighbour of N, N is third to the right of L, third to the right of L अगर आप करोगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका, के और एल है ना, ठीक है, तो ये आपका एल हो गया थर्ड टू द राइट। अब ये इस तरफ बैठा है तो उसके थर्ड, ठीक है, तो यहाँ पे थर्ड में क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, थर्ड में आपका क्या हो जाएगा के, तो यहाँ पे आपका एन आ गया। तो यहाँ पे मुझे ये इतना मतलब ऐसे करने से थोड़ा इजी लगा है, नहीं तो अगर यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती। Who among the following stand third to the right of H, तो यहाँ पे who among the following stand third to the right of H, ये एच ऐसे बैठा हुआ है ना, तो इसका राइट क्या हो जाएगा, थर्ड टू द राइट, ये आपका third stand third to the right, H का राइट ये वन टू थ्री, ओके। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे ए हो जाएगा। चलो अब अगला करो, देखो who is who is to the immediate right of J, ठीक है, जे के इमीडिएट राइट में कौन था, तो आपने बताया जे यहाँ पे था, तो उसके तरफ में यहाँ पे आपको जी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जे इस तरफ में था ना, अगर मैं यहाँ पे अगर आपको देखूं तो जे इस तरफ में था, यहाँ पे जी था, तो इमीडिएट राइट क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपका जी हो जाएगा, <coughs> ठीक है। In the following question select the missing number from the given series, missing number आपने यहाँ पे देना है। उन्नीस के बाद बाईस अगर आप करोगे तो कितना है गैप, तीन का, बाईस के बाद छब्बीस करोगे तो चार का, छब्बीस के बाद ये करोगे तो पाँच का, फिर क्या आएगा छः का, आप कितने का आएगा सात का आएगा, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका चवालीस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे सही उत्तर चवालीस। दोबारा से सिलॉ सिलॉ का क्वेश्चन आ गया, some hotels are motel motel, ठीक है, तो यहाँ पे आप करो some hotels are motels, all motels are restaurant, all motels ये मोटल्स है, ये जो ऑल मोटल्स है ये आपके रेस्टोरेंट है। Some restaurant are room, some restaurants are room, ये आर ई और आर ओ, ठीक है। Some hotels are room, Some hotels are room, ठीक है, ये रूम हो जरूरी नहीं है। Some motels are room, some motels are room, ये भी जरूरी नहीं है। Some rooms are motel, some rooms are motel, ये भी जरूरी नहीं है। Some restaurant are hotel, some restaurants are hotel, हाँ तो ये बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा आंसर, ओनली फॉर फॉलो, तो ये आपको यहाँ पे हो जाएगा बी वाला आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप भी इसको सॉल्व करना अच्छे से। Okay, in the question one term, in the question one term is missing number is wrong, इसमें मिसिंग नंबर है 110 से ये 5 का गैप आ गया यहाँ पे, ये आपका यहाँ पे 8 का गैप आ गया, ये यहाँ पे कितना गैप आ गया 23, 34 और ये 11 का गैप आ गया, यहाँ पे आपका 34, ये आपका 14 का गैप आ गया, ठीक है। और यहाँ पे कितना गैप आ रहा है 48, 58 और 15। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि 3 दिन का गैप है, 3 का, 3 का, 3 का, तो यहाँ पर भी कितना 17 आना चाहिए, तो कितना क्या गलत है आपका, ये आपका 163 गलत है। अब देखो, three of the following four letter cluster are alike in the certain way and one of the different, pick the, यहाँ पे आपसे बोला है odd one out, G H I J K L M N O P, तीन तीन का गैप है सब में, ये बिल्कुल ठीक है। U V W W X U V U V W X Y Z, ठीक है, तो जेड ए, तो दो दो गैप आ रहा है, बिल्कुल सही है। F G H I gap ही नहीं है, ठीक है। M N O P Q R S, यहाँ तक तो ठीक है, आर के बाद सीधा एस, ये गलत हो गया यहाँ पे आपका, तो ये आपका गलत है। अब यहाँ पे देखो Q is older than R, बहुत मतलब आपको पहले इसे लगाना पड़ेगा, लिख भी लो एक जगह पे, Q is older than R, Q is older than R, जो छोटा होगा उसको नीचे लिखेंगे। N N O R equal age, ठीक है, एन और ओ जो है वो आपके इक्वल एज के हैं। Okay, S is the youngest, सबसे छोटा एस है। P is younger than O, P जो है यंगर है ओ से, ठीक है, पी है यंगर मतलब छोटा है। P is older than Q, ठीक है, P is older than Q, तो यहाँ पे मैं क्यू को यहाँ से हटा दूंगा, मैंने यहाँ पे डाल दिया पी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसने क्या बोला था, N N O R equal, Q is older than R, ठीक है, ओके छोड़ो इसको दोबारा से कर लेते हैं, कोई बात नहीं। Q is older than R, ठीक है, N N O R equal age, N और ओ जो है वो आपके यहाँ पे क्या है, इक्वल एज के हैं, तो हम यहाँ पे यहाँ पे एन और ओ लिख देता हूँ। S is the youngest, S को तो छोड़ ही दो। P is younger than O, P is younger than O, ठीक है, यहाँ पे ओ से ये यंगर है, P is older than Q, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे Q है और यहाँ पे P is older than Q, तो Q वहाँ पे आ गया आपका, तो यहाँ पे R भी आएगा, इसको हम यहाँ पे नहीं करेंगे, ठीक है, ये आपका Q है ना, तो यहाँ पे आ गया, तो आपका ये ऐसे बन रहा है, N और O, फिर P, फिर यहाँ पे Q, फिर R और S। अब ये ऐसे बन रहा है, अब आप करके देख लो चाहे तो आपको ऐसा ही बनता हुआ दिखेगा। तो अब ये जो P है ये कितनों से, P जो है आपका how many person are younger than P, छोटे हैं P से, तो यहाँ पे आपका आपको तीन पर्सन मिल जाएंगे, ठीक है। Who is the eldest, तो यहाँ पे एल्डेस्ट क्या है, या तो N है या तो आपको O मिलेगा, ठीक है, या तो आपको N मिलेगा या तो आपको O मिलेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। तो बोथ वन एंड टू बिल्कुल ठीक है, D मेरे हिसाब से भी D था। अब हम ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं जो कि आपका है ब्लड रिलेशन का। R and S means R is the sister of S, R is the sister of S, तो ये माइनस है, ठीक है। R is the daughter of S, R is the daughter of S है, अच्छा यहाँ पे अलग आएगा, माइनस का मतलब ठीक है वो वो अलग है, सॉरी। चलो G प्लस H, तो यानी कि G जो है, G is the sister of H, G is the sister of H, यहाँ पे हो गया। H इंटू आई, यानी कि H is the brother of S, H is the brother of, H is the brother of I, तो ये हो गया यहाँ पे आपका plus, okay. H is the brother of I minus J का मतलब क्या हुआ, I is the daughter of J, I is the daughter of J, यानी कि ये डॉटर है और J अभी माता है या पिता है पता नहीं। J डिवाइडेड K, यानी कि क्या मतलब है, J is the husband of S, J is the husband of K, J is the husband of K, यानी कि ये J प्लस है और ये माइनस है, ओके, और हस्बैंड में डबल आता है। K प्लस L, जो K है प्लस में क्या है, K is the sister of L, K is the sister of L, K is the sister of L, तो ये L की सिस्टर, सॉरी ये L की सिस्टर है, ठीक है। और अब क्या आता है, L into M, L into M, तो L is the brother of M, L is the brother of M, तो ये प्लस है। अब क्या बोला यहाँ पे, how is L related to G, L और G का क्या है, तो L क्या है, इसकी मदर का भाई है, ठीक है। तो क्या होगा, L किससे रिलेटेड होगा, ये क्या बोलेंगे इनको, इनके मदर के भाई को, तो ये मैटरनल, मैटरनल अंकल बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे इनको, यहाँ पे मैटरनल अंकल, मैटरनल होता है माता की तरफ के रिश्तेदार।
अब यहाँ पे अंतिम क्वेश्चन आया रीजनिंग का, इसके बाद हम लोग करेंगे आईसीटी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अब देखो यहाँ पे एल का मतलब होता है एडिशन, 34, एम का मतलब, एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, एल का मतलब है एडिशन, पी का मतलब क्या है, पी का मतलब होता है डिवीजन, एन का मतलब क्या है सब्ट्रैक्शन, एम का मतलब क्या है मल्टीप्लिकेशन 4। ठीक है, तो 34 एम था, तो एम का मतलब मल्टीप्लिकेशन था, तो ये कितना हो गया 233 डिवाइडेड बाय 12, 233 डिवाइडेड बाय 12, अब 12 ही था ना ये। पी का मतलब क्या है यहाँ पे, पी डिनोट्स डिवीजन, हाँ तो मल्टीप्ल डिवीजन ही था। ठीक है, ठीक है, 34 इंटू फाइव, 34 एम फाइव, ठीक है, एम का मतलब क्या था मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, एल का मतलब क्या था एडिशन, ठीक है, 63, पी का मतलब क्या था डिनोट डिवीजन, ठीक है, डिवीजन हो गया, 7 एन का मतलब क्या था सब्ट्रैक्शन माइनस फोर, ठीक है, एम का मतलब क्या था, एम का मतलब यहाँ पे था मल्टीप्लिकेशन, तो ये बिल्कुल ठीक है, हाँ तो ये ठीक है, seven minus four five three four ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, और ठीक है यहाँ कहीं गलती हुई है I think, thirty four into five, नहीं दो सौ तैंतीस ही है, 233, और ये इन्होंने पी 63 का यहाँ पे पी आएगा, पी डिनोट्स डिवीज़न, तो डिवीज़न ही आ रहा है, ठीक है, डिवीज़न ही आ रहा है यहाँ पे, ऐसा कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। तो 254 प्लस अगर यहाँ पे हम प्लस करते हैं 12, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 245। हाँ तो ये आएगा हमारा आंसर। यहाँ पे कहीं पे प्लस और इसकी गलती हो रखी है, इन्होंने लिखने वालों ने यहाँ पे प्लस की गलती कर रखी है कहीं पे, तो ये इसका आंसर 245 वाला है। इस चीज़ को आप लोग यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे कहीं पे यहाँ पे, क्योंकि अगर आप ऐसे सॉल्व करोगे तो ये हो ही नहीं पाएगा, 233 डिवाइडेड बाय 12 करोगे तो यहाँ पे तो ऑप्शन ही नहीं बन पा रहे फिर, है ना। ये तो अगर आप ऑप्शन देखोगे तो ऑप्शन हो ही नहीं पा रहे, तो ये चीज़ आप यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान देना, ओके, कि यहाँ पर कहीं जो उसका मतलब सब वो है डिवीज़न, तो उसका पी का मतलब डिवीज़न नहीं है, ओके, वो दोबारा से वैसे ही है। चलो ठीक है, अब यहाँ पे देखो आईसीटी आ गया है आपका। आईसीटी स्टैंड फॉर, आईसीटी क्या स्टैंड करता है पहली बात तो, ओके, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि ये हम लोग करने वाले हैं, कि इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब आता है अगला, what is the following approve the definition of information technology. पहली डेफिनेशन, डेफिनेशन क्या होती है इसकी, तो ये होती है आपकी information technology refer. Information technology refer किसको करती है, तो ये रेफर करती है टेक्नोलॉजी को जिसमें हम हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को यूज कर पाते हैं, स्टोरेज कर पाते हैं, retrieval, processing and distributing information of many kind. Particularly ये रिलेट करता है आपके कंप्यूटर से। इन लोगों ने यहाँ पे थोड़ा इसको अलग से डिफाइन करा हुआ है, तो ये आपका डी हो जाएगा आपका right answer. Which are the following is term as multimedia education. Multimedia education तो आपको पता ही है, जहाँ पे आपको मोबाइल से ऑनलाइन एजुकेशन देखने को मिलेगी, ये भी आप मोबाइल में ही देख रहे हो, ठीक है। तो ये क्या होता है मल्टीमीडिया एजुकेशन, जहाँ पे जो आपका इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है वो सपोर्ट करती है एजुकेशन को। जैसे आपका मोबाइल में अगर आप देख रहे हो आज की डेट में आपको चीज़ें मिल जाएंगी। सीबीटी स्टैंड फॉर, तो सीबीटी तो आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। हालांकि ये जो आपका एग्जाम होगा आगे जाकर, ये आपको पर्टिकुलरली ऑफलाइन देना होगा, तो ये हो जाएगा कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग, ठीक है। सीबीटी आपका, ठीक है, ये बेसिक वाला नहीं है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा तो कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग होगा नहीं तो, okay. N I P N P T L stand for, तो एन पी टी एल क्या से स्टैंड करता है, तो यह है आपका national programme on technology enhanced learning, ये आपका होता है। E R N E T stand for ERNET, ठीक है। तो अर्नेट किससे स्टैंड करता है, ये आपका एग्जाम में कई बार ये आपके आने चांसेस है। तो ये एजुकेशनल एंड रिसर्च नेटवर्क, याद रखना एजुकेशनल एंड रिसर्च नेटवर्क से आपका अर्नेट स्टैंड करता है। ओके, अब यहाँ पे देखो, which are the following institution ERNET is used to connect computer. Computer से कनेक्ट करने के लिए हम लोग अर्नेट का यूज करते हैं, तो वो क्या है, वो आपका है all of the above, all of the above है आपका। यहाँ पे आई एस सी एस हो गए, आई आई टीज हो गए, इन सभी को हम लोग कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये है आपका। Which are the following is not included in the four basic dimension of ICT, ठीक है। तो ये आईसीटी के फिर फोर बेसिक डायमेंशन में से आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो ये आपका क्या हो गया, तो ये आपको एटीट्यूड पर्टिकुलरली नहीं होता है, ठीक है। एटीट्यूड आपका, ये आपका एटीट्यूड होता है, यहाँ पे ये चीज नहीं आती डायमेंशन में, आईसीटी के डायमेंशन में एटीट्यूड नहीं है। स्किल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, पर्सनल, ये चीजें आती है। एटीट्यूड एक अलग वर्ड है जो कि यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेगा। विच ये which of the following open source e learning platform has been developed by IIT Kanpur. IIT Kanpur ने यहाँ पे एक ओपन सोर्स, यहाँ पे कोई भी बंदा आ सकता है, अपना चीजें अगर वो करना चाहता है, ऐड करना चाहता है तो वो ऐड कर सकता है। ओके, तो यहाँ पे बृहस्पति, ये बृहस्पति इनका क्या है, open source e learning platform.
Recording a television program on a VCR is an example of, ठीक है, तो ये किसका एग्जाम्पल है? Content reference, time shifting, mechanical clarity, media synchronization, ठीक है, तो ये क्या है आपका? ये आपका टाइम शिफ्टिंग के अंतर्गत आता है। What is the mascot of Linux? Linux operating system. Operating system आपको पता है ना, मैक्सिमम लोगों के पास आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, मैक्सिमम लोगों के पास आपको आ, मतलब विंडो ही मिलेगा आपको, माइक्रोसॉफ्ट के पास तो विंडो ही है, अगर आपको सिर्फ वही देखने को मिलेगा। तो ये इनका है, लिनक्स का है, पेंगुइन मिलेगा आपको। ओके, पेंगुइन इनका मैस्कॉट है, मतलब एक तरीके से बोल सकते हो चिन्ह। A storage device on medium where the access time is dependent upon the location of the data is called, तो हम उसे क्या कहते हैं? ओके, तो ये serial access, parallel access, null access, none of the, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, यह आपका सीरियल एक्सेस के अंतर्गत आता है। चलिए, how many digits are there in the mobile money identifier, MMID हम जिसको कहते हैं, तो ये क्या होता है, सेवन डिजिट इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलते हैं, यानी कि बी आपका राइट आंसर है। Device that connect digital, device that convert digital signals to analog signal at the start of long distance transmission is, तो ये किस चीज में आपको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन में आपको मिलेगा, ये मिलेगा आपको मॉडम में। Okay, the common name for the crime of stealing password, तो इसको हम आ, किसी का पासवर्ड को स्टील करने को हम लोग यहाँ पे क्या कहते हैं, तो ये आ गया आपका स्पूलिंग हम इसको कहते हैं। A dash is a component of motherboard which absorb the heat produced by a processor and other component of computer, ठीक है, तो ये किस चीज़ के कंपोनेंट पे आपको करता है, तो ये करता है हीट सिंक, पर्टिकुलरली ये हीट सिंक जो आपका मदरबोर्ड का आपको यहाँ पे ये चीजें देखने को मिल जाएंगी। A small film plate which is used used for microfilming the output from from a microcomputer screen is called. Small film होती है, प्लेट होती है, ठीक है, हम उसे क्या कहते हैं, यह आता है एग्जाम में, तो हम इसे बोलते हैं माइक्रोफिक, ठीक है, माइक्रोफिश हम इसको बोलते हैं। बी हो गया right answer. A computer can not boot if it does not have the, computer boot का मतलब है रीस्टार्ट होना, अगर उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा ना तो वो बूट नहीं हो पाएगा। Okay, while studying about computer we may come to know about the term QDR। तो QDR का मतलब यहाँ पे क्या होता है, तो ये होता है क्वाड डाटा रेट, ठीक है, क्वाड डाटा रेट, ठीक है, quad data rate, quad data rate इसका आंसर होता है, क्वाड डाटा रेट, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा क्वाड डाटा रेट। चलो अगला देखो, in a computer system dash is a group of servers and other resources that act like a single system and enable high availability। तो ये कंप्यूटर सिस्टम क्या होता है, ओके, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये है आपका क्लस्टर ग्रुप जो होता है पार्टिकुलर, उसको हम क्लस्टर कहते हैं।
अब ये आया आपका यहाँ पे पॉस्को एक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो पॉस्को एक्ट में ये मुझे बहुत मतलब ऐसा लगा जो कि यहाँ पे आपको नया है सीखने को मिलेगा। पॉस्को एक्ट 2012 क्या करता है, क्या ये एप्लीकेबल पूरे भारत में है या फिर ये जम्मू जे एंड के में एप्लीकेबल नहीं है या फिर ये सिर्फ नॉर्दर्न स्टेट में एप्लीकेबल है, तो आपने बताना है। तो क्या है इसका सही उत्तर पहले वाले का, तो 51 वाले का जो सही उत्तर है वो आ जाएगा ओनली वन। तो ये जम्मू कश्मीर में भी एप्लीकेबल क्या है, ठीक है, everywhere in India except Jammu and Jammu Kashmir में भी है, ऐसी बात नहीं है क्योंकि अब तो अंडर में आ चुका है ना, और ये भी नहीं, तो ये होल इंडिया में है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, only one. As per POCSO act who is a child, child कौन है पॉस्को एक्ट के अंतर्गत ये बोल रहे हैं, तो ये वो बच्चा जो कि 18 साल से कम उम्र का है। While statement is correct regarding, अगर पॉस्को एक्ट के तहत कौन सा इसमें स्टेटमेंट राइट है। Every crime against children must be reported as per POCSO act, तो ये बिल्कुल यहाँ पे मुझे ठीक लगता है, ये against children must be reported as per POCSO act. ऐसा नहीं है कि सारा जो क्राइम है वो हो, ठीक है, मस्ट बी रिपोर्टेड, नहीं, पॉस्को एक्ट के अंतर्गत नहीं है। Those who do not report sexual offence against children may be punished as per the act. तो यहाँ पे करेक्ट बोल रहा है ना आपको, तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा आंसर, that is B, यानी कि ओनली टू। अब यहाँ पे क्या है, एवरी क्राइम, क्राइम अलग अलग है, किसी ने मर्डर कर दिया तो वो आपका पॉस्को एक्ट के अंतर्गत नहीं आएगा, वो आपका मर्डर वाले केस के अंतर्गत ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखो, the police are required to report the matter of child sexual abuse to, to the child welfare committee. तो ये किसके कितने अंतर्गत पुलिस को यहाँ पे भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये 24 आवर्स के अंदर जब उनको रिपोर्ट हासिल हो गई तो ये उनको यहाँ पे भेजना पड़ता है। अब ये देखिए, as per POCSO act the police are required to perform the following duties. हाँ, arrange for the safety of the child, take the matter to the CWC child welfare commission within 48 hours of report. तो यहाँ पे 55 का आंसर क्या मिल जाएगा आपको, ये पहला वाला, ठीक है, 48 आवर्स नहीं था, 24 आवर्स अभी मैंने आपको पढ़ाया, तो ये तो बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, ओनली वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। Principle for the use of professional and expert assisting the child at pre trial are, तो ये क्या होता है प्री ट्रायल में, तो यहाँ पे आपको मिलेगा the right to be treated with dignity and with and compassion, बिल्कुल ठीक है, the best interest of the child, ठीक है, right to the life and sir, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव इसका उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। As per the POCSO act what can be the reason for a child interrogation.
चाइल्ड इंटेरोगेशन का यहाँ पे रीजन क्या हो सकता है? ओके, तो यहाँ पे आप देखोगे to establish whether the child needs urgent medical attention, to hear the child's version of the circumstances leading to the concern, to get a picture of the child relationship with other with their parents और family, all of the above. ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, तो ये आपका ऑल ऑफ द अबव यहाँ पे आपका उत्तर हो जाएगा। अब आएगा आपका which of the following statement is correct regarding POCSO act के तहत इसमें से कौन सा सही है। The POCSO act provide for compensation for medical expense for the child offended. जिस चाइल्ड के खिलाफ यहाँ पे अपराध हुआ है तो उसको यहाँ पे कंपनसेट दिया जाएगा। The medical expenses may be provided after the registration of FIR only. तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जो मेडिकल एक्सपेंसेस हैं वो केवल और केवल वो तभी दिया जाएंगे यदि उसकी एफआईआर उन्होंने लॉन्च कर दी है। तो बिल्कुल ठीक है, ये आपका यहाँ पे बोथ वन एंड टू सही उत्तर आपका हो जाएगा। अब देखिए अगला question, what was the POCSO act, when was the POCSO act implemented. तो ये कब इंप्लीमेंट हुआ था, तो ये हुआ था नवंबर चौदह दो हज़ार बारह में हमने इसको इंप्लीमेंट किया था। और नवंबर बारह क्या होता है आप मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताना। Protection of children from sexual offence 2019 was introduce in the Rajya Sabha. Rajya Sabha में किसने इंट्रोड्यूस करा था, तो महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है अभी, तो आपको पता है स्मृति जुबीन ईरानी है वर्तमान में इनकी मंत्री, तो ये ही यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। ओके, तो ये है आपका उत्तर यहाँ पे। चलिए अब क्वेश्चन कौन से आएंगे आपके, ये आएंगे आपके प्रशासनिक योग्यता के, एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड के आपको यहाँ पे ये क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो ये है आपका इंपॉर्टेंट, काफ़ी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपकी, जो आप यहाँ पे कर पाएंगे। ओके, तो क्या करना है सबसे important, in staffing function which one of the following group of manager is involved. ठीक है, तो ये किस ग्रुप में यहाँ पे आपको मैनेजर्स इन्वॉल्व देखने को मिलेंगे, तो ये आपका किस में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपको ऑल मैनेजर। क्या मतलब है इसका, स्टाफिंग फंक्शन हो रहा है, which one of the following group of manager is involve. Staffing function किसी भी स्टाफ का फंक्शन है भाई, कोई भी चीज है, तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे आपको मिलेगा कि भाई सारे मैनेजर उनका उपस्थित रहेंगे, ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ जो मेरा मैनेजर है वही आएगा। अगला है what is the full form of ABC in term of first aid. अगर फर्स्ट एड देनी है, आप एक Hostel Warden है तो आपको फर्स्ट एड भी तो देनी पड़ेगी। तो ये क्या होता है एबीसी का मतलब, एयरवे, ब्रीथिंग, सर्कुलेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी बच्चे को सांस नहीं आ रही होती है, कोई आगजनी से बाहर निकला होता है, तो ये सब चीज़ें वहाँ पे काम आती है।
फिर आता है why are the standard operation procedure important, SOPs जिसको हम बोलते हैं, क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं ये एसओपीज, ठीक है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं ताकि इंश्योर करा जाए consistent execution of key process, जो भी चीजें हैं जो कि करनी बहुत जरूरी है उसका जो कार्य है वो सही तरीके से हो पाए, इसलिए एसओपीज का होना बहुत जरूरी है, चाहे वो आपके हॉस्टल में हो चाहे वो यदि कहीं भी हो, वो एसओपीज का होना बहुत जरूरी है। Who is the administrative head of hostel, कौन होता है? तो ये होता है वार्डन, ठीक है, ये वार्डन होता है, सुपरवाइजर भी नहीं होता है। Organisational structure consist of, organisational structure मतलब होता है यहाँ पे वो स्ट्रक्चर जहाँ पे आप लोग समझ पाओगे कि भाई क्या क्या इसमें होता है। ओके, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, संगठन का एक तरीके से आप ये बोल सकते हो कि चीजें जो संगठन के हिसाब से होती हैं। ओके, संगठन में आप स्ट्रक्चर जो देखते हैं कि भाई पहले आप देखते हो असिस्टेंट मैनेजर, मैनेजर, फिर उसके ऊपर रीजनल मैनेजर, ऐसे करके जो आते हैं वो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, तो वो होता है एस्टेब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। यानी कि रिपोर्ट भी तो करना है ना आपको कि मैंने ये काम कर लिया, अब मुझे ये काम चाहिए, तो वो रिपोर्टिंग सिस्टम के लिए होता है। Pawan was given a task by his superior to prepare a plan in 5 days. He asked two of his subordinates, Aarti and Meenakshi, to work on two aspects of his task. Meenakshi fell ill and could not complete the work. Who is answerable for this task? ठीक है, Pawan was given a task by his superior to prepare a plan in 5 days. तो ये पवन ने एक टास्क दिया था सुपीरियर को ताकि वो प्लान प्रिपेयर कर सके 5 दिनों में। He asked two of his subordinate, ठीक है, उसको अपने सबॉर्डिनेट आरती और मीनाक्षी से to work on the aspect of this task. Meenakshi fell ill, Meenakshi काम नहीं कर पाई क्योंकि वो बीमार होगी और उसने अपना काम नहीं करा। तो इस काम के लिए कौन आंसरेबल होगा? अब आप मुझे बताओ कि ये काम क्यों नहीं हुआ, आप कैसे बताओगे? तो इसके लिए कौन है भाई? पवन। इसके लिए क्या है, टास्क दिया था, इसी के लिए यही आंसरेबल होगा। ठीक है, इसके दो सबॉर्डिनेट थे, वो बीमार हो गए, तो भाई तूने काम क्यों नहीं करवाया, तुमको काम करवाना है। ये होता है एडमिनिस्ट्रेटिव। कैसे करना है आपने वार्डन ने, वार्डन यहाँ पे नहीं है लेकिन बच्चों का खाना होना चाहिए। If manager is overburden then he must use following concept. अगर मैनेजर बहुत ज़्यादा उसके ऊपर काम है तो उसको कौन सा कंसेप्ट यूज करना है? डेलीगेशन, जहाँ पर वो अपना काम दूसरों को भी बांट सकता है। इस्टेब्लिशिंग रिपोर्टिंग सिस्टम से क्या होता है, यानी कि अगर आपको रिपोर्टिंग सिस्टम बनानी है अपने ऑर्गेनाइजेशन में, अपने एडमिनिस्ट्रेशन में, तो आप उस चीज़ को क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि आप चाहते हैं कि वर्क और आपके बीच में जो क्लैरिटी है वो बनी रहे कि भाई ये काम मुझे करना है। जैसे आप वार्डन हो, आपने इलेक्ट्रिशियन को बोला, आपने सुपरवाइजर को बोला, आपने असिस्टेंट वार्डन को जो काम बोला, उनको पता होना चाहिए कि ये उनका काम है। तो कितना आपसे ना लड़ने आ जाए कि ये तो मेरा काम ही नहीं है, मैं क्यों कर रहा हूँ। Buying according to the requirement is called.
आप अपने अकॉर्डिंग के हिसाब से आप बाइंग कर रहे हो तो हम उसे क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं hand to mouth buying. Okay, ये आप अपने हॉस्टल में भी करोगे जब आपको नीड होगी। The first activity of purchasing cycle, जब आप परचेज कर रहे हो हॉस्टल के लिए कुछ, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आपके दिमाग में क्या आएंगी चीजें, तो ये आती है recognising the need for procurement. जितना भी आपको चाहिए उसकी जरूरत को कितना जल्दी आप पूरा कर पा रहे हैं। Which of the following is a factor that affect the storage stability of food. आपका हॉस्टल है, आपके 400 बच्चे वहां पे रहते हैं, आप कैसे वहां पे क्या फैक्टर है जो कि फूड की स्टोरेज को स्टेबल करेगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो ये टाइप्स ऑफ रॉ मटेरियल ठीक है, क्वालिटी ऑफ रॉ मटेरियल बिल्कुल ठीक है, मेथड इफेक्टिव पैकेजिंग, ये तीनों चीज़ आप यूज करोगे तभी जाकर आपका यहाँ पे चीज़ें हो पाएंगी। तो आपका उत्तर हो जाएगा all of the above. Which of the following sentence is true with respect to food storage preservation. आपका हॉस्टल है भाई, आपको यहाँ पे फूड स्टोरेज प्रिजर्व करना है, तो आप क्या इसके लिए ट्रू हो पाएगा। Each food type has a potential storage life, तो हर एक फूड की यहाँ पे क्या होती है, पोटेंशियल लाइफ होती है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि यहाँ पे आपने चीज़ों को देखना है, ओके। तो ये आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। ईच फूड टाइप बिल्कुल ठीक है। The mechanical abuse that food has received during storage distribution does not affect its storage stability, नहीं, मैकेनिकल अब्यूज से होता है, ओके। तो यहाँ पे आपका, हाँ, ये which of the following sentence is true with respect to food storage preservation, ठीक है। तो ये बिल्कुल ठीक है, ये ए वाला यहाँ पे आपको ठीक मिल जाएगा आंसर, बिल्कुल इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। Which of the following statement is true with respect to food preservation. Food preservation, okay, जो फूड प्रिजर्वेशन है इससे आपको कौन सी स्टेटमेंट सही लगती है? Leafy vegetable perish fast due to their high moist content. Cereals have the highest requirement of moisture and soil, ठीक है। Cereals can be grown with less labour and yield of food is high, okay. तो यहाँ पे ये क्या है आपका, ऑल ऑफ द अबव, तीनों ही बातें भाई यहाँ पे सत्य कही गई है। Modern management need dash information that supplies by financial statement like profit and loss account and balance sheet. आपको पता होना चाहिए आपके हॉस्टल में आपको फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, तो इसके लिए आप क्या करोगे यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीजें, तो यहाँ पे आप करोगे मच मोर डिटेल, आपको बहुत ज्यादा डिटेल्स लेनी पड़ेंगी तभी जाके आपको पता चल सकेगा कि भाई आपका जो हॉस्टल है वो घाटे में जा रहा है या फायदे में जा रहा है, ओके। अब the dash alarm system consist of hand bell और such other arrangement by the occupants of the whole और part of the building are inform about the happening of the fire. अगर मान लीजिए आपका हॉस्टल है तो आपके जो हॉस्टल में पर्टिकुलरली क्या होगा, यहाँ पे आप समझ पाओगे कि अलार्म सिस्टम होना चाहिए जहाँ पे मैनुअल इंसान बता के चल बता पाए कि यहाँ पे आग जल रही है। ऑटोमेटिक भी आप रख सकते हो अगर आपका हॉस्टल अलाउ करता है।
स्टाफिंग में क्या क्या होता है? स्टाफिंग का मतलब होता है आपके स्टाफ में आपको कौन कौन से लोग देखने को मिल जाएंगे, आपके स्टाफ में कौन कौन से लोग आते हैं। वर्क वर्क लोड एस्टिमेशन, ठीक है, आपको देखना है कि कितना काम है हॉस्टल में। टर्मिनेशन हटा भी सकते हो, अपॉइंटमेंट आप कितने लोगों को रखते हो, तो ये सारी चीजें आती हैं, तो डी राइट आंसर है। Maintenance consist of following action. Maintenance क्या क्या होती है? रिपेयर, रिप्लेसमेंट, सर्विस, बिल्कुल ये तीनों होती है, तो ये भी आपका all of the above D हो जाएगा आपका यहाँ पे right answer. The following is our schedule maintenance, तो ठीक है, ये क्या है आपका? Overhauling of machine, cleaning of tank, white washing of building, तो ये सारे की सारे आपकी किस में आती है? मेंटेनेंस में आती है, तो ये भी आपका डी हो जाएगा, राइट आपका आंसर है। Okay, main aim of room inspection. Room inspection आपने बच्चों को करा तो क्या है इसमें? To look after guest security नहीं, to look for the cleanliness of the mechanical, तो ये बिल्कुल मतलब दोनों में यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि दोनों ही ठीक है कि भाई वो गेस्ट का हो चाहे बच्चे हो, दोनों को यहाँ पे देख सकते हैं। Okay, every room should be checked, her room को आपने डेली चेक करना है एज अ hostel warden, ये आपकी ड्यूटी है। Cleaning and dash are critical, cleaning and dash are critical to food safety in food service operation, तो क्लीनिंग और जो आपके सर्विसेज हैं ये आपका होना चाहिए सैनिटाइजेशन, सैनिटाइज का मतलब साफ सफाई। बजटरी कंट्रोल, ठीक है, जो budgetary control help in implementation, तो बजटरी कंट्रोल अगर आप अपने हॉस्टल का कर पाते हैं तो आप क्या कर रहे हैं, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग कर रहे हैं, यानी कि आप देख रहे हैं कि भाई कोई चीज़ कितनी महंगी है, तो बी हो जाएगा आपका right answer. Management is the process of, management क्या है प्रोसेस का? मैनेजमेंट प्रोसेस का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ को आप क्या कर रहे हैं, प्रोसेस कर रहे हैं। प्रोसेस का मतलब क्या होता है, आप उस चीज़ को चला रहे हैं। तो managing the activities of the organisation बिल्कुल ठीक है, controlling the affair of the organisation बिल्कुल ठीक है, administry administering the department of the organisation बिल्कुल ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखो, which of the following is the method of an job training. Job training क्या होती है भाई? जॉब ट्रेनिंग होती है जो भी व्यक्ति नया आता है उसके जॉब से रिलेटेड उसको बताना कि भाई ये ये आपका यहाँ पे काम है, तो जॉब इंस्ट्रक्शन बताना आपका काम होता है। फिर आता है a good manager supervisor may not always know the right answer but you will how to find it. यहाँ पे क्या होता है ट्रू, तो यहाँ पे एक एक आपको टर्म दिया गया, a good manager supervisor may not always know the right answer. तो यहाँ पे हर बार ये चीज नहीं होती कि आपको सब कुछ राइट आंसर पता है, but you will know how to find it, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीजें बिल्कुल सही आपका ये उत्तर हो जाएगा, ट्रू है यहाँ पे आपका आंसर कि भाई ये चीज एक मैनेजर के अंतर्गत होती है जो यहाँ पे इन्होंने बताई है।
What is the best way to increase, ठीक है, what is the best way to increase performance of supervisor employ. किसी भी सुपरवाइजर परफॉर्मेंस जो एम्प्लॉय है उसकी अगर आपने परफॉर्मेंस इंक्रीज करनी है तो क्या करोगे आप, गोल्स सेट करोगे हायर, ठीक है, अंडरटेक वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है, उसका देखोगे, कंपेयर परफॉर्मेंस करोगे उसके एम्प्लॉय की कि भाई कितनी आपके बीच में परफॉर्मेंस का गैप है। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा उत्तर डी हो जाएगा आपका आंसर। ओके ठीक है, अब देखो what is which one of the key feature of the high quality hostel management system concerning its channel manager functionally, ठीक है, जो आपका मैनेजर, मतलब यहाँ पे मैनेजर की जगह आप hostel warden भी रख सकते हो। ओके, तो अपने हिसाब से आप इसको रख लेना। तो providing integration with local transportation service, offering a variety of in house entertainment option for guest, automating task relating to managing distribution channel, offering gourmet dining experience for guest. क्या ये, ये वाला बहुत ज़रूरी है? ये वाला तो मतलब इतना ज़रूरी नहीं है। अब टास्क ऑटोमेट कर दिया उन्होंने ताकि वो मैनेज कर पाए, डिस्ट्रीब्यूशन कर पाए चैनल का, ताकि लोगों को इतनी यहाँ पे प्रॉब्लम ना आए। ऑटोमेशन करना बहुत ज़रूरी है मेरे हिसाब से, सबसे सुपीरियर आंसर वही है। What does a great hostel management system need to include? एक ग्रेट हॉस्टल मैनेजमेंट को सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या करनी चाहिए? Only the number of hostel available for the specific instruction, the number of beds in each room boys girls hostel, the total number of floor in each hostel, to the school admission process for outstation student. तो क्या करना चाहिए सबसे इंपॉर्टेंट? तो यहाँ पे दो नंबर ऑफ बेड है ईच रूम के, वो बॉयज एंड गर्ल्स हॉस्टल के वो क्या है पर्टिकुलरली अलग अलग होने चाहिए, जो चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट देखी जाती है। What is the purpose of separating boys and girls, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर आप टिक लगा लेना। क्या है पर्पस मेन बॉयज और गर्ल्स को अलग अलग करने का? टू अवॉइड कंफ्यूजन, ताकि जो हॉस्टल मैनेजमेंट है उनके में कंफ्यूजन ना आए, भाई कितने लड़कियां कितनी लड़के, कितना खाना खाना है, कितना खा, कितना खाना लड़कियों के लिए बनना है, कितना खाना लड़कों के लिए बनना है, दोनों के लिए प्रोटीन अलग अलग डिमांड होती है। तो इस प्रकार से ताकि हॉस्टल मैनेजमेंट को यहाँ पे एरर ना हो पाए, तो पहला वाला आपका आंसर होगा। What is the purpose of hostel management system in school? क्या पर्पस है हॉस्टल मैनेजमेंट का ताकि हॉस्टल मैनेजमेंट यहाँ पे वो लोग कर पाए? तो ये क्या है, to manage time consuming and manual chores for school hostel, बिल्कुल ठीक है, ताकि काम टाइम कंज्यूमिंग जो होता है, ठीक है, and manual chores for school hostel. तो यहाँ पे हॉस्टल मैनेजमेंट से क्या होता है कि हॉस्टल मैनेजमेंट अगर आप कर रहे हो, अगर आपके पास सॉफ्टवेयर है ये वाला, तो आप पर्टिकुलरली अपने जो टाइम मैनेजमेंट है वो कर पाएंगे, अच्छे से बच्चों को टाइम दे पाएंगे, उनको आप अच्छे से एकेडमिकली भी उनका चेक कर पाएंगे चीज़ें। ओके, महात्म्य शब्द क्या है? ठीक है, तो आपसे यहाँ पे महात्म्य शब्द पूछा गया है, तो महात्म्य शब्द आपको क्या मिलेगा यहाँ पे? तो ये आपका भाववाचक संज्ञा हो गया ना, इसे हम क्या बोलते हैं, ये हमारा हो गया भाववाचक संज्ञा। ओके, तो ये चीज आप यहाँ पे इस चीज को ध्यान देना कि ये हो गया आपका भाव महात्म्य। ओके, अब नीचे एक शब्द का चयन करिए जिसे बुलाया ना गया हो, ठीक है, जिसे हम नहीं बुलाते हैं उसका मतलब क्या होता है आपको पता है ना, जिसे हम नहीं बुला पाते हैं। नहीं बुलाना मतलब वो नहीं, अतिथि, अतिथि का मतलब आप यहाँ पे मत समझना, ठीक है, मैं अतिथि नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पे होता है अनाहुत, जिसे हम नहीं बुला पाते हैं, दैट इज अनाहुत। अब देखो अगला, निम्नलिखित में से किस वर्ग में सभी शब्द पर्याय नहीं है? पर्याय का मतलब होता है जैसे आपका पर्यायवाची, ठीक है, तो ये कौन सा आपका नहीं है? तो अचल, नग, गिरी, भूधर, मतलब एक ही के, एक ही के पर्यायवाची, ठीक है। अभर, सुर, कैवल्य, देव नहीं, ठीक है, ये नहीं है, तो ये आपका सेम का नहीं है, ये अलग अलग, इसमें दो तीन दो पर्याय पर्यायवाची हैं, मतलब दो चीजों के। अब कृपण व्यक्ति से दूर रहे बोल रहे हैं आपको, तो कृपण का विलोम क्या है? कृपण का अर्पण तो कृपण का दानी होता है ना, कृपण का मतलब होता है जो कंजूस होता है, दानी कौन है? जो बहुत दान कर देता है। हाथ कंगन को आरसी किया, इसका मतलब क्या है? तो गुणी के आडंबर की जरूरत नहीं होती, तो यही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि भाई गुणी व्यक्ति को अपना मतलब बताने की जरूरत नहीं है किसी को कि भाई ये चीजें मैं कर रहा हूँ या वो चीजें मैं कर रहा हूँ, तो गुणी व्यक्ति को जरूरत नहीं होती है। जब मित्र ने उसका सारा धन हजम कर लिया तो उसकी आंख खुली, इससे आंख खुलनी, सच्चाई समझ में आना, ठीक है। तो आंख खुलने का मतलब क्या है? सच्चाई समझ में आना। बहुत सिंपल है, मुझे लग रहा है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आंख खुलने का मतलब सच्चाई समझ में आना। अब ये हो गया आपका, यहाँ पे देखो ये मैं नहीं कराऊंगा क्योंकि ये है आपका कौन सा, ये आपका होता है ना आपका आरसी, जिसको हम बोलते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, जिसको हम बोलते हैं। देखिए ये आपका पैराग्राफ है, ठीक है, गद्यांश है, इसके गद्यांश के आंसर आपको यहाँ मिल जाएंगे, ऐसा कुछ इसमें बड़ा है नहीं क्योंकि गद्यांश को मैं बार बार ऊपर पढ़ूंगा, यहाँ पे वो करूंगा तो हो नहीं पाएगा। ये वाला कर लेते हैं डायरेक्टली। तो ये देखो पवन का संधि, तो पवन का यहाँ पे आया है तो पो, ठीक है, ये तो आप ध्यान देना, ठीक है, प्लस अन, तो ये आपका बी हो जाएगा पवन। नील कमल में कौन सा समास है? तो नीला है कमल, ओके, नील कमल का मतलब क्या हो गया? नीला है कमल, तो ये हो गया आपका कर्म धारा है, ठीक है, आपको पता है ना बहुव्रीहि तत्पुरुष अव्यय भाव, ठीक, कर्म धारा है, ठीक है। तो ये आपके समास है, द्विगु समास, द्वंद्व समास, समास के अंतर्गत आते हैं। अब इंग्लिश आ गया, बीस नंबर की इंग्लिश डालिए क्योंकि आप रीजनल लैंग्वेज में दोबारा से इंग्लिश हिंदी कर सकते हो, तो मैंने इंग्लिश ही डाल दी दस नंबर की और एक्स्ट्रा, आप हिंदी भी कर सकते हो, ऐसा कोई नहीं है। Select the most appropriate synonym of the given word superstitious. Superstitious मतलब आपको पता है, ऐसा कुछ यहाँ पे इतना बड़ा है नहीं, ठीक है। तो सिनोनिम का मतलब है सुलटे वर्ड, यानी कि सीधे वर्ड, यानी कि पर्यायवाची, ठीक है। सुप आ, क्या है, सरी पीटीटीएस, तो यहाँ पे इसका आ जाएगा क्लैंडिस्टाइन, ठीक है, क्लैंडिस्टाइन इसका उत्तर हो जाएगा, आप इसको चेक कर सकते हो। फिर इन द ब्लैंक्स डैश पूछ रहा है the manager dash planning prove to be very profitable for the company. तो मैनेजर की जो यहाँ पे प्लानिंग थी वो बहुत ही ज़्यादा इंपीरियल प्लानिंग थी, बहुत अच्छी प्लानिंग थी, जिससे यहाँ पे उसको यहाँ पे फायदा मिलता है, कंपनी को फायदा होता है। अब यहाँ पे when I was passing through the street I heard a loud scam scream and saw smoke raising from the, raising तो नहीं आएगा ना, राइजिंग आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमेशा आपको जब देखने को मिलेगा तो वो राइजिंग होगा, ठीक है। सॉ स्मोक राइजिंग होता है, रेजिंग नहीं होता, रेजिंग होता है पनपना होता है। Select the most appropriate meaning of the given idiom. To bear the palm, to bear the palm का मतलब क्या होता है? तो ये होता है कि भाई वो एक व्यक्ति जो जीत चुका है, to be the winner. Select the most appropriate option to fill in the blanks. The sky is quite overcast, okay, where we are to have rain today, ठीक है। तो 105 का यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका पता है that is the likely to have rain today, तो ये लाइकली ही आता है, इसमें ऐसा कुछ है नहीं। Select the word which is same as group of the word given, something causing shock और डिस्मे, जिसमें शॉक और डिस्मे होता है उसको हम क्या कहते हैं, तो ये अपैलिंग हम इसे कहते हैं, अपैलिंग, ठीक है। अब आया आपका रीअरेंज करना है आपने। पहला सेंटेंस है आपका मैकोम्बर स्टेप्ड, मैकोम्बर स्टेप्ड हम मैं बोल रहा हूँ आपका। फिर क्या आएगा, मैकोम्बर स्टेप्ड के बाद क्या आएगा आपका, तो यहाँ पे मैं मानता हूँ मैकम्बर स्टेप्ड आउट, स्टेप्ड के बाद आउट ही आएगा, तो क्यू आपका पहला वर्ड आ गया और क्यू एक ही में है, तो ये आपका पहला ही ऑप्शन ये हो जाएगा राइट। बाकी आपको करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, टाइम बच जाएगा। ये दोबारा से आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, इसे आपको पढ़ना पड़ेगा, सिंपल है, इसमें आप इजीली आंसर इसे कर पाओगे, ऐसा कुछ इसमें आपको हार्ड दिखेगा नहीं, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। अब यहाँ पे दोबारा से 10 नंबर का और एक्स्ट्रा जो मैंने बताया था आपको कि 10 नंबर की रीजनल लैंग्वेज मिलेगी, तो यहाँ पे हमने इंग्लिश ही रखा है। तो यहाँ पे एक्टिव पैसिव वॉइस यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो एक्टिव, एक्टिव पैसिव वॉइस, तो रमेश सिंग्स अ सॉन्ग, तो रमेश सिंग्स अ सॉन्ग में क्या हो जाएगा, तो ये सिंग्स अ सॉन्ग, तो पहले यहाँ पे ये आपका क्या है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का, ऑब्जेक्ट का फर्क समझना है यहाँ पे, ठीक है। ऑब्जेक्ट हो जाएगा आपका सब्जेक्ट, तो अ सॉन्ग, ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, a song is sung by Ramesh, ठीक है, a song is sung by Ramesh. तो ये चीज आप यहाँ पे इस चीज को याद रखना। ये दोबारा वही है, दीक्षा नोज दिस एड्रेस, ठीक है, the address is known to, क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका, the address is known to Diksha, this address particularly this था ना, तो this address is known to Diksha. तो ये पहले जो सब्जेक्ट होता है, अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट बन जाता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है, इसमें ये आप चीजों में ध्यान देना है। Mother said to me will you help me in the cleaning of the house, क्या तुम मुझे हेल्प करोगे हाउस साफ करने में। तो ये सेड का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पे आपका, ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे आस्क्ड हो जाता है, सेड का मतलब आस्क्ड हो जाता है। The mother asked me, okay, if I would, यहाँ पे उन्होंने बताया इफ आई वुड, क्योंकि वो अलग है, help her in the cleaning of the house, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा।
The professor said to Piyush will you clean the data and get back me to me tomorrow. तो यहाँ पे बहुत मतलब ये थोड़ा बड़ा लग रहा है, तो ये सेड का मतलब दोबारा से आस्क्ड हो जाएगा, टोल्ड वाले हटा देना, ये हटा देना। अब ये आ जाएगा the professor asked Piyush will you, will you दोबारा नहीं आएगा ना, इफ ही, ठीक है, तो will you दोबारा नहीं आता है, ये चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान देना। ओके, तो बी हो गया ना उसका। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि इसमें कौन सा गलत है। ओके, तो यहाँ पे आप 115 का ध्यान देना। अब customarily the departing president hold a brunch of, hold the brunch for the ongoing president on inaugural day, ठीक है, ऑनगोइंग प्रेसिडेंट ऑन इन आएगा ना, इन आएगा इनॉग्रल डे, तो ये सी वाला गलत है। Okay, I feel the protective instinct of a son want to prevent his mother from hurting, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, तो ये if I I feel the proactive protective instinct of a son, ठीक है, of a son want to prevent, instinct of a son, ठीक है, यहाँ पे थोड़ी गलती है, तो मुझे बी वाले में गलत लग रहा है, आपको अगर कुछ और गलत लगता है तो आप मुझे बता सकते हो। अब यहाँ पे आपका देखो ये क्या है, the environment is the, the environment is the, तो ये आपका, ये है आपका क्लोज टेस्ट जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, क्लोज टेस्ट कहते हैं। तो एनवायरनमेंट हमेशा क्या होता है, एक नेचुरल होता है, तो यहाँ पे आप नेचुरल लगा सकते हो। World around us and it's in trouble, ठीक है, तो 118 का it's in trouble due to, due to human activity, बिल्कुल ठीक है, such as climate change, deforestation and water pollution. Climate change is caused by greenhouse gas leading to a rise in global temperature, while deforestation lead to habitat loss, uh, loss, reduced biodiversity and increased carbon emission, water pollution. तो 119 का क्या हो जाएगा, कॉजेस, ये भी पढ़ना है इसके नीचे वाला, causes the death of aquatic life, makes water unsafe for human consumption and can affect can affect the quality of soil and crops, loss of biodiversity, threatened the, तो 120 का क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका B, balanced of ecosystem. Cloze test है, मैंने थोड़ा वैसा करा है लेकिन ये क्लोज टेस्ट है, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे क्लोज टेस्ट हो गया, कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे ध्यान देना कि आप इसमें इजीली 90 से 95 स्कोर अगर कर रहे हैं तो आपके लिए सही है, ठीक है। कमेंट में आप मुझे लिख भी सकते हो कि सर मेरा इतना है, मैं कैसे अच्छे से स्कोर करूं, मैं वहाँ पे आपको जवाब दे दूंगा। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, मैं इसका मॉक टेस्ट 2 भी लाऊंगा अगर आपको तैयारी करनी है अच्छे से तो।
मॉक टेस्ट टू भी मैं आपके लिए लेके आऊँगा, ऐसे ही आप उसको भी पढ़ सकते हो, उसमें आप अच्छे से कर पाओगे और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। तो वहाँ पे देख लेना, उसमें हिंदी में ले आऊँगा मैं। और हमारा बैच भी चालू है Hostel Warden का, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हो, आपकी मर्जी है। उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप सर्च भी कर सकते हो hostel warden course I ixamBee, तो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ पे डेमो जाकर देख सकते हो कि डेमो कोर्स में क्या क्या है, वहाँ पे देख सकते हो कोर्स में क्या क्या मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। जैसे यहाँ पे आपको करवाया था वैसे ही वहाँ पे आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हमारे तब तक अगले वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो आपको कौन सा चाहिए वो भी आप कमेंट में लिख के मुझे बता सकते हो। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।